इस चुडेल बुढिया ने अपने पती को जहर दे दिया लेकिन जब इसके बारे में आदमी को पता चला तो उसे इस बात के उपर यकीन नहीं हुआ लेकिन फिर वो तेजी से बाहर की और भागा क्योंकि वो अपनी लालची पतनी को उसके लक्से को हसिल नहीं करने देना चाहता था वो नीचे कुदने ही वाला था कि बुढिया ने उसे पीछे से पुकारा और कहा I am sorry बाबू लेकिन फिर वो मुस्कुराया और सीधा बिल्डिंग से नीचे कुद गया ये देखकर बुढिया ने थोड़े मगरमच के आसू निकाले और फिर पुष्टी करने के लिए आगे गई ये देखकर कि उसका बुढ़ा मारा गया उसने एक अजीब सी मुसकान जल गई फिर खुषी-खुषी उसने सूटकेस खोला और अपने पती का लेपटोप निकाला बुढिया को लगा कि अब वो अपने लक्से में हासिल हो जाएगी लेकिन पासवर्ट डालने के बाद भी उसमें चेहरे के परमान की आवसेकता थी ये देखकर बुढिया का पसिना चूट गया वो दोड़कर बालकनी की और भागी लेकिन उसने देखा कि उसके पती का चेहरा तो पुरी तरह से बरबाद हो गया है चेहरा अब इस्तेमाल नहीं किया जा सकता पर बुढिया बहुत शातिर थी वो अपने एक पुराने दोस्त के पास गई जो लोगों के हुबहुत चेहरे बनाता था उसने आदमी से कहा कि उसके पती की मोत गिरने की दज़े से हो गई लेकिन वो उसे बहुत ज़्यादा चाहती थी और अब वो ये चाहती है कि वो आकरी बार अपने पती को प्यार भरी नजरों से देख पाए पार्ट टू के लिए प्लीज वीडियो को लाइक और कॉमेंट करें